नमस्कार दोस्तो, मेरा नाम अभी शेख्याम अप्रभात एक्जाम के करंट अफेर्शो के 248 वे एपिसोड में आप सबी का स्वागत करता हूँ इस सीरीज में हम देली करंट अफेर्श के इंपोर्टन टॉपिक्स पे चर्चा करते हैं तो चलिए शुरुवात करते हैं आज की वीडियो से नमबर एक, साल 2020 में भारतिय प्रवासियों ने भेजा रिकॉर्ड तोड विदेशी धन विश्व बैंक की Migration and Development Report के अनुसार भारत ने 2020 में दुनिया में सबसे अधिक रेमिटेंस दर्च किया है रेमिटेंस एक देश के प्रवासियों द्वारा अपने मूल देश में भेजेगे धन को कहते हैं भारत ने साल 2020 में 83 मिलियन डॉलर का सबसे अधिक रेमिटेंस दर्च किया है भारत के बाद इस सूची में चीन है जिसने 2020 में रेमिटेंस में 69.5 मिलियन अमरीकी डॉलर प्राप्त किये है भारत ने की पहली ब्रिक्स रोजगार कारे समू की बैठे की मेजबानी भारत ने इस वर्ष ब्रिक्स की अधिक्षता ग्रहन की और नई दिल्ली में पहरी बार ब्रिक्स रोजगार कारे समू की बैठे की मेजबानी की श्रम और रोजगार सचिफ अपूर्फ चंद्रा ने इस कारे समू की बैठकी अध्यक्षता की इस चर्चा का मुख्य एजेंडा ब्रिक्स राश्ट्रों के बीच सामाजिक सुरक्षा समझोते को बढ़ावा देना श्रम बजारों का औपचारी करण करना श्रम शक्ती में महिलाओ की भागिदारी बढ़ाना इत्यादी था बारते मूल की विशेशक्य द क्यूंतला हर्क सिंग्ग को हाल ही में विश्व खाथ पूरसकार से सम्मानित किया गया है विश्व खात पूरसकार की स्थापना 1986 में नॉबल चांती पूरसकार विजेता नॉर्मन बेर्लोग द्वारा की गई थी इस पूरसकार के पहले विजेता भार्दे कृष्य विज्ञानिक डॉक्टर MS स्वामी नाथन है यह पूरसकार व्याश्विक स्थर पर उक्मरी को मिटानी के लिए किये जा रहे मत्पूर्ण प्रयासों को जिनहित करता है डॉक्टर शकुंतला को यह पूरसकार बांगलादेश में छोटी देशी मचली प्रजातियों पर उनके शोद के लिए दिया गया है पंजाब सरकार ने मलेर कोटला को राज्य का नया जिला गोशित किया है इस गोशना के बाद अब राज्य में जीलों की संख्या 22 से बढ़कर 23 हो गई है पंजाब के मुख्य मंतरी कैपटन Аmrinder Singh ने एतिहासिक शहर मलेर कोटला का जिला गोशिद करने के साथ विकास के लिए कई प्रोजेक्टों का भी अलान किया मुख्य मंतरी ने यह अलान इद उलफितर के दिन किया मलेर कोटला को जिला बनाने की स्थानी लोगों की लंबी समय से मांग चल रही थी नमबर पांच तौक्ते चक्रवात तौक्ते चक्रवात दो दशक में पश्चिमी तट पर आने वाला सबसे शक्तिशाली चक्रवात है तौक्ते 2021 का पहला चक्रवात है भारते मौसम विज्ञान विभागने भविश्वानी की है कि यह चक्रवात एक गंभीर चक्रवाती तूफान में बदल जाएगा तौक्ते चक्रवात भारत में साल 2020 में आने वाला पहला चक्रवात है आपको बता दे कि चक्रवात समुद्र में कम दवाब का एक छेतर होता है जिसके आसपास की हवा तेजी से गूंती है दोस्तो अब समय आ गया है आज के सवाल का आज का सवाल है कि हमास जो की एक कटरपंती संगठन है किस देश में स्थित है आपके आप्शन्स हैं इरान, गाजा पट्टी, इराक या पाकिस्तान आप अपने जवाब हमें नीचे दे कमेंट सेक्शन में बताए हम इस पर कल की वीडियो में चर्चा करेंगे दोस्तो कल की वीडियो में हमने आपसे पूछा था की हाल ही में किस राज्ये ने बंदरों की जणगर्णना की है दोस्तो इसका सही उत्तर है ओप्शन डी हर्याना आप में सुनको बदाई जिने सही जवाब मिले दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही आज की वीडियो का पीडियेफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रू करे और अंत में चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूले धन्यवाद UPSC की प्रिलिम्स परिक्षा में गैरेंटीड सक्सेस के लिए भारत का प्रसित पॉब्लिशर प्रभाद प्रकाशन आपके लिए लाया है UPSC 26 वर्शों के टॉपिक वाई सॉल्ड पेपर्स आई एस डॉक्टर मनीश रंजन की इस बुक में है एक्स्प्लेंड आंसर्स और ट्रेंड अनालेसिस इसके साथ ही ज़रूर पढ़ें UPSC CSAT जिसमें है पेपर 2 के 2011 से 2020 के सॉल्ड पेपर्स ये दोनों बुक्स इंग्लिश में भी अवेलिबल है आज ही ओर्डर करें ओनलाइन आमेज़ों या फ्लिप कार्ड से और क्रेक करें UPSC एग्जाम